नमस्कार, वंदे मातरम। मैं BALDEV RAJPUT, दुर्ग छत्तीसगढ़ से। आज हम लोग बात करने वाले हैं recurrence Formula 6 या recurrence relation 6 के बारे में। याद रखिएगा, इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, वहां पर आपको recurrence Formula 1 टू 5 आपको सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। ये वीडियो को देखने से पहले आप बाकी फॉर्मूलों को पहले अच्छे से देख लें ताकि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक recurrence Formula 6 या पुनर्गमन संबंध 6। तो सबसे पहले देखते हैं पुनर्गमन संबंध क्या कहता है। 6 d by d x x to the power minus n J n x is equal to minus one minus x की power minus n J n plus one x. अब देखिएगा, वी नो दैट करके जहां पर भी लिखा रहता है ये एक्चुअल में एक फॉर्मूला होता है किसका, जे एन एक्स का। ये स्टार्ट होता है आर बराबर 0 टू इन्फिनाइट माइनस वन की power r x by two की power n plus two r upon factorial r gamma function of n plus r, n plus r plus one. आपको पहले से ही पता होगा कि factorial gamma function of n का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, n minus one gamma function of n minus one, ठीक है। और अगर मैं फैक्टोरियल की बात करूं तो फैक्टोरियल एन का वैल्यू होता है एन, एन माइनस वन। ऐसा हम तब तक एक्सटेंड करते रहते हैं जब तक कि हमको कोई टर्म कैंसल आउट करते ना बने। अब देखिएगा, मैंने बाकी टर्म को सेम रखा, मतलब समेशन को एज इट इज रखा, माइनस वन की पावर are को एज इट इज रखा। यहाँ पर मैंने क्या किया, x की power two n plus two r को ऊपर लिख दिया और two to the power n plus two r को मैंने नीचे लिख दिया। इसके बाद जो अगला काम हमको करना है, x to the power minus n का मल्टीप्लाई करना है बोथ साइड पे और इसको डिफ्रेंशिएट कर देना है, अवकलन करना है। अब हमको कैसे पता चलेगा डिफ्रेंशिएट करना है, तो यहाँ पर देखेंगे तो d बाई डी एक्स है इसलिए डिफ्रेंशिएट किए, x to the power minus n है इसलिए दोनों साइड पे x to the power minus n का मल्टीप्लाई किए। मल्टीप्लाई करने के बाद देखते हैं अगर बेस सेम रहेगा तो पावर ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें x to the power minus n plus n plus two r, तो माइनस एन से प्लस एन कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा x to the power two r और बाकी जितने भी टर्म हैं d बाई डी एक्स हो गया, यहाँ पर अपन देखेंगे d बाई डी एक्स हो गया, समेशन आर बराबर जीरो टू इन्फिनाइट हो गया, माइनस वन की पावर are हो गया, बाकी टर्म को मैंने एज इट इज लिखा हुआ है। अब मैं क्या करूंगा, आर बराबर जीरो टू इन्फिनाइट को मैंने एज इट इज लिखा, इस d बाई डी एक्स की वजह से इस x का मैं डिफ्रेंशिएशन करूंगा। डिफ्रेंशिएशन या अवकलन करने पे क्या होता है, घात सामने आ जाएगी और घात में एक घट जाता है, तो टू आर सामने आ जाएगा और ये हो जाएगा टू आर माइनस वन। अब देखिएगा आर बराबर जीरो टू इन्फिनाइट हमने एज इट इज लिखा हुआ है, यहाँ पर देखेंगे टू आर कैंसिल आउट कैसे हुआ, यहाँ पर देखेंगे अगर हमारे पास आर है R होने की वजह से इसको मैंने लिखा आर आर माइनस वन, और ये जो टू है अगर मैं इसको नीचे लेके जाऊंगा तो two to the power minus one हो जाएगा। पहले से नीचे में क्या है, two to the power n plus two r है, तो अगर बेस सेम होगा तो पावर ऐड हो जाता है, तो n plus two r minus one. तो अगर आप देखें तो माइनस वन मैंने एज इट इज़ लिखा है, आर को मैंने एज इट इज़ लिखा है, एक्स के साथ जो पावर है उसको एज इट इज़ लिखा है, इसको नीचे लेके गया, इसलिए two to the power n plus two r minus one मैंने लिखा। और यहाँ पर मैंने फैक्टोरियल आर का फॉर्मूला लगाया, ये होता है r dot r minus one. यहाँ से आर से आर को हम क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। कैंसिल करने के बाद मैंने क्या किया, x to the power n और x to the power minus n को एज इट इज़ लिखा। हम किसी भी संख्या के साथ एक, किसी भी टर्म के साथ एक का मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब एक की जगह मैं चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ, x to the power zero, क्योंकि वैल्यू सेम होता है। और x to the power zero को अगर मैं चाहूँ तो n माइनस एन भी लिख सकता हूँ। और अगर बेस सेम हो तो इनको सेपरेट कर सकता हूँ, तो x to the power n, x to the power minus n. मैंने वही किया है कि यहाँ पर अगर कुछ नहीं है तो जिसका कोई नहीं होता उसका एक होता है, इसीलिए सबका मालिक एक कहा जाता है। तो यहाँ पर देखेंगे एक का मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पर मैंने एक लिखा और यहाँ पर देखेंगे x to the power n और x to the power minus n. कई बच्चे ये पूछते हैं सर हमको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे ये लेना है, तो जब आप प्रैक्टिस करते जाएंगे तो ये चीज़ अपने आप डेवलप हो जाती है। दूसरा चीज़, हमको इस फॉर्मेट में सेट करने के लिए यहाँ पर n प्लस वन चाहिए, इसीलिए इस फॉर्मूले में देखेंगे यहाँ पर हमको n चाहिए होगा, प्लस टू आर चाहिए, ये ऐसे आ नहीं रहा है, इसीलिए इसमें क्या किया गया है, x to the power n का multiply x to the power n into x to the power minus n को लिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिएगा यहाँ से हिंट मिल जाता है कि x to the power minus n को ऐड करना है। तो मैंने क्या किया, x to the power plus n और x to the power minus n one की जगह पे लिखा। अगर आप देखेंगे तो इन दोनों का अगर बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाता है, तो पावर ऐड होने की वजह से क्या हो जाएगा, यहाँ पर अपन देखें तो n plus two r minus one, इस पूरे को मैं चाहूँ तो लिख सकता हूँ n minus one plus two r. x to the power minus n को मैंने बाहर निकाल दिया, नीचे वाले टर्म को मैंने एज इट इज लिखा। बस मैंने क्या किया, यहाँ पर जो n माइनस वन है उसको एक साथ लिख दिया, उसके बाद टू आर लिख दिया। अब अपन क्या एज्यूम करेंगे, r minus one is equal to s assume करेंगे, या r बराबर क्या लिखेंगे अपन, s प्लस वन। अब देखिएगा ये वाला टर्म जो लेफ्ट हैंड साइड का है उसको हमने एज इट इज रखा हुआ है। यहाँ पर r की जगह पे मैंने लिखा है s प्लस वन, यहाँ पर भी r की जगह अगर मैं s प्लस वन लिखूंगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिएगा left hand side as it is है, x to the power n minus one as it is है, यहाँ पर r की जगह पर मैंने लिखा है x प्लस वन, यहाँ पर भी r की जगह में हम लिखेंगे s प्लस वन। टू का मल्टीप्लाई होने की वजह से टू एस प्लस टू हो जाएगा। नीचे इस r की जगह मैं लिखूंगा क्या, s प्लस वन, तो यहाँ पर देखिएगा s प्लस वन को मैंने पहले से इसको क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर प्लस वन को मैंने एक साथ, एन प्लस वन को एक साथ लिख दिया और इस आर की जगह पर मैंने क्या लिखा, एस प्लस वन। अब देखिएगा x to the power minus n मैंने एज इट इज लिखा हुआ है। अगर बेस सेम हो तो मैं इसको स्प्लिट कर सकता हूँ, तोड़ सकता हूँ। तो माइनस वन की पावर एस माइनस वन, यहाँ पर एक्स बाई टू, अगर इस माइनस टू के साथ इस प्लस टू को मैं ऐड कर दूँ तो प्लस वन बचता है, तो यहाँ पर आ जाएगा एन प्लस वन। यहाँ पर भी आप देखेंगे तो आएगा n plus one, minus one को अगर मैं कॉमन ले लूँ तो इस कंडीशन पे recurrence Formula सिक्स प्रूफ हो जाता है। कैसे? अगर आप देखिए यहाँ पर एन है तो यहाँ पर भी एन है और यहाँ पर भी एन है, तो अगर यहाँ पर एन प्लस वन हो जाएगा तो यहाँ पर भी क्या है n plus one, n plus one. तो इस कंडीशन पे जो फॉर्मूला जे एन का बनना चाहिए वो जे एन का ना बनके क्या बनता है, एन प्लस वन का बनता है। तो ये जो आप पूरा कॉन्सेप्ट देख रहे हैं वो है recurrence Formula सिक्स, मतलब पुनर्गमन संबंध छः का है। आप कभी भी जब ये वीडियो को देखें तो इससे पहले recurrence Formula one two five जो मैंने वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा, उसको देख लें। Advance Maths को देखने के लिए या बीएससी के और maths को अगर, अगर आपको समझना है तो कमेंट बॉक्स में आप उस क्वेश्चन का टाइप लिख सकते हैं, जिससे मैं आने, आगे आने वाले वीडियो में उस टॉपिक को कवर कर सकूं। उम्मीद करता हूं आपको आज का ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।